हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है ऑल सीक्रेट फैक्ट। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे देश के बारे में जो दुनिया में अपनी अमीरी के लिए जाना जाता है। यहाँ पर जाना हर एक देश के युवा का बहुत बड़ा सपना होता है। दोस्तों उस देश का नाम है दुबई। हम आपसे माफ़ी चाहेंगे कि दुबई एक देश नहीं बल्कि एक देश का सबसे अमीर शहर है। दोस्तों इस शहर का नाम बहुत से देश के युवाओं को अपनी ओर आकर्षित करता है और आकर्षित भी क्यों ना हो, दुबई शहर अपनी अमीरी और अपनी अनोखी चीज़ों के कारण ही पूरी दुनिया में जाना जाता है। दोस्तों जैसा कि हम आपसे बात कर रहे थे कि दुबई एक देश नहीं बल्कि एक शहर है। बहुत से लोग तो यह भी नहीं जानते होंगे कि दुबई कोई देश है या किसी देश का हिस्सा है। हम आपको बता दें कि दुबई संयुक्त अरब अमीरात का एक प्रसिद्ध शहर है, लेकिन इसकी लोकप्रियता सभी देशों के आगे बहुत अधिक है। दुबई दुनिया के सभी देशों के शहरों में सबसे सुंदर शहरों में से एक माना जाता है। दुबई शहर की ऊंची ऊंची इमारतें, धन दौलत, ऐशो आराम, वहाँ के सख्त कानून और शेर जैसे खूंखार जानवर को एक पालतू कुत्ते की तरह पालना, ये सब कुछ पूरी दुनिया भर में काफ़ी मशहूर है। तो दोस्तों आइए जानते हैं दुबई के बारे में और भी ऐसी कुछ दिलचस्प बातें। दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई की राजधानी और सबसे अधिक आबादी वाले शहर दुबई की बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हम सभी को काफ़ी हैरानी में डाल सकती है। क्या आप जानते हैं कि दुबई शहर 18वीं शताब्दी में मछुआरों का एक छोटा सा गांव हुआ करता था, लेकिन इसने अपनी मेहनत के दम पर कैसे अगले 200 वर्षों में विश्व का सबसे एडवांस और सबसे अमीर शहर बन गया। दोस्तों आज के समय में सबसे ज़्यादा टूरिस्ट दुबई शहर जाना ही पसंद करते हैं। यहाँ इस्लामी कानून इतने सख्त है कि यहाँ क्राइम रेट 0% के बराबर है, इसलिए इस देश को और सभी इस्लामिक देशों में से सबसे सुरक्षित देश माना जाता है। यहाँ पर कोई भी टैक्स की व्यवस्था नहीं है, इसी कारण बहुत से अमीर लोग यहाँ घूमना पसंद करते हैं। दोस्तों हम आपको बता दें कि अरेबिक और अंग्रेजी भाषा के बाद यहाँ हिंदी बोलना भी पसंद किया जाता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज ख़लीफ़ा के बारे में। दोस्तों बुर्ज ख़लीफ़ा में 164 फ्लोर है और इस इमारत की लंबाई 800 मीटर के लगभग है। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि हम इस इमारत को 90 किलोमीटर की दूरी पर खड़े होकर भी देख सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस शहर में घर में शराब की एक बोतल रखने के लिए भी लाइसेंस लेना जरूरी होता है। लाइसेंस के बिना घर में शराब की एक भी घूंट पीने की इजाज़त नहीं है। दोस्तों आप जानते ही होंगे कि दुबई की अमीरी का सबसे बड़ा कारण यहाँ के तेल के बड़े भंडारों का होना है। दुबई में रहने वाले सभी निवासी इसे अपनी धरोहर के रूप में स्वीकार करते हैं। यहाँ के लोग ज़मीन के नीचे के तेल को अपनी पूंजी मानते हैं। यही कारण है कि यहाँ पर आपको कोई भी कचरा फेंकते हुए या इधर-उधर थूकते हुए कोई दिखाई नहीं देगा। दुबई शहर के लोगों को सोने के प्रति बहुत ही गहरा लगाव है, इसी कारण से यहाँ बहुत से लोगों के पास सोने के बड़े-बड़े भंडार भी है। यहाँ के कुछ लोगों के पास तो सोने की कार भी है। यहाँ कारों का लोगों को बड़ा शौक है। दुनिया की बेहतरीन से बेहतरीन कारें आपको यहाँ मिल जाएगी। सड़कों पर भारत की तरह बसें, ट्रक, बाइक के ठीक उलट यहाँ आपको अधिकतर कारें ही नजर आएगी। और यहाँ की पुलिस के पास पुराने ज़माने की जीप नहीं बल्कि लैम्बोर्गिनी, फेरारी और बेंटले जैसी मॉडल गाड़ियाँ होती है। दोस्तों विचित्र बात तो यह है कि यहाँ कुछ ATM ऐसे भी है जिनमें से पैसे की जगह सोने के बिस्किट और सिक्के निकलते हैं। वैसे तो दोस्तों दुबई के बारे में और भी बहुत सी रोचक बातें हैं, लेकिन दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और ऐसी ही अमेजिंग और अनोखी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दे।